आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रितेश सक्सेना। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि व्यक्तित्व के संपूर्ण विकास के लिए पढ़ने के साथ खेलना भी जरूरी है और बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास के लिए खेलकूद आवश्यक है। उन्होंने कल भोपाल में विद्या भारती द्वारा संचालित शिक्षण संस्थाओं की खेल प्रतिभाओं को संबोधित करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना का लाभ बारहवीं में पिचहत्तर प्रतिशत अधिक अंक पाने वाले विद्यार्थियों को मिलेगा। ऐसे विद्यार्थियों का व्यावसायिक पाठ्यक्रम में चयन होने पर उनकी फीस भरी जाएगी। जबलपुर में पासपोर्ट सेवा केंद्र का शुभारंभ एक अप्रैल को होगा। विदेश राज्य मंत्री जनरल वी के सिंह इस मौके पर मौजूद रहेंगे। जबलपुर पासपोर्ट सेवा केंद्र के लिए आज से अपॉइंटमेंट जारी किए जाएँगे और एक अप्रैल से पासपोर्ट आवेदन लिए जाएँगे। एक अप्रैल के लिए दस अपॉइंटमेंट जारी किए जाने हैं, जिनके लिए आज से website passport India dot G O V dot in पर ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। तीन अप्रैल और उसके बाद के लिए चालीस अपॉइंटमेंट प्रतिदिन जारी किए जाएँगे, जिसे मांग के अनुसार बढ़ाया और घटाया जा सकेगा। जबलपुर पासपोर्ट केंद्र का लाभ जबलपुर के अलावा कटनी, दमोह, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, डिंडोरी और उमरिया के नागरिक ले सकेंगे। जबलपुर से निजामुद्दीन जा रही महाकौशल एक्सप्रेस ट्रेन के आठ डिब्बे आज तड़के उत्तर प्रदेश में महोबा स्टेशन के पास पटरी से उतर गए। इस हादसे में 22 से अधिक लोग घायल हुए हैं, जिनमें से आठ की हालत गंभीर बताई गई है। हादसे की जाँच के आदेश दे दिए गए हैं। वहीं हादसे के पीछे किसी भी तरह की आतंकी साजिश के पहलू को लेकर जाँच की जा रही है। आतंकी निरोधक दस्ता एटीएस भी जाँच के लिए घटनास्थल पर पहुँचा है। हादसे की वजह से रेल यातायात भी प्रभावित हुआ है। दिल्ली से जबलपुर जाने वाली महाकौशल एक्सप्रेस बीना कटनी के मार्ग से चलाई जा रही है। प्रदेश में संस्कृत भाषा को रोजगार की भाषा बनाने के लिए प्रयास किए जाएँगे। स्कूल शिक्षा मंत्री विजय शाह ने कल राज्य स्तरीय संस्कृत सम्मेलन को संबोधित करते हुए भोपाल में शासकीय संस्कृत विद्यालय स्थापित करने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि इसकी क्षमता 360 सीटों की होगी और महिलाओं को भी संस्कृत भाषा में कुशल बनाया जाएगा। स्कूल शिक्षा मंत्री ने कहा कि विद्यार्थियों और शिक्षकों को सरकारी खर्च पर अध्ययन के लिए श्रेष्ठ संस्कृत संस्थानों में भेजा जाएगा। इसके अलावा महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान के माध्यम से प्रतिवर्ष 20 महिलाओं को शास्त्रों का ज्ञान देकर शासकीय खर्च पर पंडित बनाया जाएगा। नर्मदा सेवा यात्रा कल रायसेन जिले में पहुँची। जिले के बाहर भारकच्छ कला में आज सुबह साधु महंतों और श्रद्धालुओं ने नर्मदा आरती की और उसके बाद यात्रा अगले पड़ाव के लिए रवाना हुई। यात्रा के डुमर पहुँचने पर जनसंवाद कार्यक्रम किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शामिल होंगे। मां तुझे प्रणाम योजना के तहत देश की सीमाओं के भ्रमण के लिए इस बार शहडोल जिले से छियालीस युवाओं का चयन किया गया है। प्रत्येक विकासखंड से 15 से 25 साल की उम्र के युवाओं को भ्रमण का अवसर दिया गया है। इस भ्रमण के दौरान युवक युवतियों का दल सीमा पर तैनात सेना की कार्यप्रणाली से रूबरू होगा।
प्रदेश के कई स्थानों पर तेज गर्मी और लू का असर देखा जा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान से आ रही गर्म हवाओं के कारण मार्च के अंत से ही तापमान सामान्य से अधिक हो गया है। इसमें अभी और भी बढ़ोतरी के आसार हैं। राज्य में सर्वाधिक तापमान होशंगाबाद में तैंतालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। खजुराहो में बयालीस दशमलव छह डिग्री, दमोह, रतलाम और खरगोन में बयालीस दशमलव पाँच डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया है। राजधानी भोपाल में लगातार दूसरे दिन कल तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक रहा और आज भी वही हालात हैं। मौसम केंद्र के अनुसार भोपाल में दो दशक के बाद मार्च में इतनी गर्मी पड़ रही है। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। जबलपुर में दूध विक्रेताओं की हड़ताल को देखते हुए जिला कलेक्टर ने दुग्ध संघ को पर्याप्त मात्रा में दूध उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। रीवा ज़िले में स्वच्छ भारत मिशन के तहत कल हल्ला बोल अभियान शुरू हुआ, जिसके तहत ग्रामवासियों को खुले में शौच न जाने का संकल्प दिलाया गया। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत श्योपुर ज़िले से 125 तीर्थयात्री आज रामेश्वरम की यात्रा के लिए रवाना हो रहे हैं। यात्रा चार अप्रैल को संपन्न होगी। अशोकनगर ज़िले में समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी के लिए बनाए गए इकतालीस केंद्रों पर आज से गेहूँ खरीदी का कार्य शुरू हो गया है। वहीं गेहूँ खरीदी के कार्य में लापरवाही बरतने के आरोप में एक समिति सेवक को निलंबित कर दिया गया है। और शहडोल जिला अस्पताल में कैंसर शिविर के आयोजन के बाद गंभीर रूप से पीड़ित सोलह कैंसर रोगियों का निःशुल्क ऑपरेशन करने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।